कहते हैं सिख्षक राष्टर निर्माता होता है अगर वही राष्टर निर्माता सड़क पर उतर कर मज़ूरी करने के लिए विवश हो जाए तो सरकार के लिए से ज़्यादा शर्म की क्या बात है कुछ ऐसा ही नजारा सागर गड़ पहरा सड़क पर देखने को मिला जिसे सु कि शुकायत लेकर स्कूल प्रबंधन कलेक्टर के पास गया हाला कि कलेक्टर ने सड़क सुधारने का आश्वासन दिया लेकिन अभी तक सड़क का काम शुरू नहीं हुआ जिसके बाद सख्षकों ने सड़क की बनमत का बिड़ा उठाया जी हम यहां पर महारेजमेंट पब्लिक स्कूल के सिक्चक शिक आए हैं यहां पर सड़क के नाम पर सड़क बची ही नहीं है क्यों गड़ों का डेर है और जिसमें हमारे बच्चे इतनी जान में जोखिम लगा करके आते हैं हमने सीम हेल्प लाइन में बकायदा फोन लगा कर अनुरोद भी किया कि आप हमारी साहता करिए शायद कुछ कारेवाही हो जाए इसलिए आज हमें शम्दान कर रहे हैं कि संग्यान में इनके आए कि परवन्दा कि आप शेक्स के आशपी श्रीकाइच भी जिए अपको क्या रप्लाइव मिला उपसे में रेप्लाइव मिला यह कि सर्थ सिक्सलेन रूट बना दिया गया है कब बन गया चार दिन के लिए आप लोग काम क्यों कर रहे हैं उसके आज बाजू की जो फिलिंग नहीं हो पाएगी उसको फिल करने आया हुए कि मुष्मिट्र होगा असर पांस नहीं है असल पर ज Two वे स्थिती में है घड़े बहुत हैं हमारे स्कूल की बसे टेली खराब हो रहे हैं बच्चों को जानमालका खत्रा रहता है । हमारे सकूल अपनी तरफ से गिट्टी मिट्टी की विवस्था करके अब हमारे टीचर और स्टाव पठन-पाथन की प्रक्रिया को छोड़कर हम लोग सड़कों पर आकर मजदूरी कर रहे हैं जिससे हमारे स्कूल के बच्चे सुरक्षित रहे हैं मैं 40 साल से इनी सड़कों पर लगातार बदाएगी के तौर पर मैं चला हूँ भुपाल की सड़क की क्या हालत थी आज के नोजवान और वो साहिद मालम नहीं होगी जिनके 18-20 साल हमारे आठ घंटे जाते तो चार घंटे आराम करना पड़ता था भुपाल तब कमरसीधी होती थी तो यह सब कहना कि अच्छा काम होगा है बेतर काम होगा है और बैतर करने की आउशकता है मैं मानता हूं लेकिन यह क्यादाना कि कुछ होगी नहीं है पंद्रा-भी साल हमें तो मै में मार्ण देन ताम युछ युछ युछ